So hello and welcome है आप सभी का PPI Tutorial के यूट्यूब चैनल पे। और आपके लिए मैं विकास कुमार एक लेके आया हूँ नया अपडेट रिगार्डिंग आपका bihar paramedical। सो कि ये आज का न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, ठीक है, जिसमें कहा गया है, जूम कर दे रहा हूँ मैं, कि 5 जनवरी को बीसीईसी आयोजित करेगा ऑफलाइन काउंसलिंग, ठीक है। और हम लोग इसका कंटेंट पढ़ते हैं कि पटना बिहार आपका संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद द्वारा पैरामेडिकल और फार्मेसी के ऑफलाइन काउंसलिंग 5 जनवरी 2022 को आयोजित होगा। बोर्ड के वेबसाइट पर काउंसलिंग शेड्यूल जारी कर दिया गया है, ठीक है। बोर्ड ने जारी सूचना के अनुसार पैरामेडिकल और फार्मेसी के बीस इक्कीस में सम्मिलित सभी अभ्यर्थियों के लिए ऑफलाइन काउंसलिंग 5 जनवरी यानी अगले साल यानी 5 जनवरी 2022 से आपका कार्यालय में होगा, यानी जो कि आपका क्या है वो है आपका आईएएस भवन। क्या है आपका कार्यालय का नाम? आईएएस भवन, ठीक है। तो आईएएस भवन में ऐसा इसमें बताया जा रहा है जो कि हवाई अड्डा के पास में, ठीक है। सो यहाँ पर आगे बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं कि आपको कहा गया है कि अभ्यर्थी को कहा गया है कि वह काउंसलिंग प्रक्रिया की पूरी जानकारी वेबसाइट, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ से ले लेना है, ठीक है। और अभ्यर्थी को काउंसलिंग कार्यक्रम के अनुसार निर्धारित तिथि पर, ठीक है, निर्धारित तिथि पर आपको समय पर रैंक कार्ड और मूल प्रमाण पत्र के साथ आना होगा। अगर दी गई तिथि पर अभ्यर्थी नहीं पहुंचे तो उन्हें अनुपस्थित मान लिया जाएगा, ठीक है। अब इस न्यूज़ का क्या मतलब है और bihar paramedical फार्मेसी वाले बच्चों के लिए ये क्यों ज़रूरी है और क्या सच्चाई है इस न्यूज़ का, ठीक है, तो ये डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि ये 5 जनवरी से बात किया जा रहा है आपका काउंसलिंग ऑफलाइन होने का। तो अब ये ऑफलाइन का क्या झमेला है, ठीक है, ये ऑफलाइन क्या है, काउंसलिंग तो ऑनलाइन हो रही है, ठीक है। देखिए ऑनलाइन काउंसलिंग तो हो रही है, ठीक है। 5 तारीख को आपका आने वाला है, ठीक है, Allotment लेटर पहला। 5 जनवरी का पैरामेडिकल फार्मेसी जितने भी कोर्सेज थे bihar paramedical के पीएम के अंदर, ठीक है, तो वो 5 तारीख को आने वाला है। और 6 तारीख से आपका स्टार्ट हो जाएगा क्या, आपका काउंसलिंग यानी डीवी। डीवी का आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी आप लोग को Allotment लेटर में जो भी एड्रेस देगा, हो सकता है कि वो आईएएस भवन का ही सबको बुलाया जाए, हो सकता है पिछले बार की तरह अपना अपना कॉलेजेस में जाना हो। सो आपको हो सके कि पहले आईएएस भवन में फिर अपने कॉलेज में एडमिशन कराने टाइम डीवी कराना होगा, ठीक है। तो वो आपके नोटिस, आपके Allotment लेटर पे दे रखा होगा, ठीक है। तो ये 5 तारीख को आपको पता चलेगा कि आपको कहाँ पे जाना है, ठीक है, अपना डॉक्यूमेंट डीवी करवाने के लिए, ठीक है। बाकी Documents वाला आप लोग देख रखे होंगे कि क्या क्या Documents रेडी रखना है। फिर भी मैं आपको बता दूं, चूँकि हम लोग भी पैरामेडिकल क्वालिफाइड और इससे गुजर चुके हैं, सो आप लोग को समय देगा, ठीक है। डीवी के बाद आपको कुछ अगर Documents नहीं प्रोड्यूस हो पा रहा है तो समय मिलेगा, लेकिन कॉलेज से, ठीक है, कॉलेज वाले समय देंगे, जैसे टीसी वगैरह के लिए आपको समय मिल जाएगा, ठीक है। तो टीसी वगैरह के लिए आप चिंता मत कीजिए, ठीक है। एफिडेविट जो एंटी रैगिंग वाला बनता है उसके लिए भी समय दिया जाएगा, लेकिन जो जो भी मेन आपका है ना वो सब आप लोग पहले ही अपना रख लीजिए Documents, ठीक है। कुछ कुछ Documents के लिए आपको समय मिल जाएगा एक्स्ट्रा, तो उसके लिए चिंता नहीं करना आपको, ठीक है। सो ये था जानकारी, और ये जानकारी सही भी है और नहीं भी है। क्यों? क्योंकि जो आपको हो सकता है कि आईएएस भवन में पहला डीवी हो, उसके बाद जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ जाके आपको एडमिशन टाइम थोड़ा सा डीवी होता है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा जानकारी, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना ये सब न्यूज़ देख के, ठीक है। न्यूज़ भी सही न्यूज़ है, ठीक है, ये गलत नहीं है न्यूज़, लेकिन आपको बस थोड़ा सा ये यहाँ पे घूम गए होंगे आप लोग देख के कि ऑफलाइन काउंसलिंग, ठीक है, इसको डीवी बोल सकते हैं हम लोग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। तो चिंता नहीं करना है आपको, बस अपना Documents रखिए और कट ऑफ वाला वीडियो भी देख लीजिएगा अभी तक नहीं देखे हैं तो, और क्या क्या Documents लगेगा उसके लिए भी। और हमारे टेलीग्राम चैनल पे ये मैं आर्टिकल भी डाल दे रहा हूँ और कट ऑफ लिस्ट भी नया वाला जो हमारे तरफ से प्रिडिक्टेड है वो भी डाल दिया है। तो PPI Tutorial का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। और जो बच्चे दोबारा तैयारी करना चाहते हैं अपना 20-22 का paramedical का, तो हमारा पेड कोर्स भी चल रहा है, ठीक है। सो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सो, सो ये है हमारा कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप पे आप हमारे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको पेड कोर्स लेना।